Hello everyone, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप लोग के exams की preparation बहुत अच्छी चल रहे होगी आप MCQ questions की बहुत अच्छी practice कर रहे होंगे जादा से जादा MCQ questions आप लोग देख रहे होंगे आज के इस वीडियो में हम लोग discuss करने वाले हैं Economics का Chapter 1, that is Development इस चैप्टर पर हम लोगोंने पहले दो वीडियो देख लिए हैं अगर आपने वो वीडियो नहीं देखे हैं तो description में आपको इन वीडियो के link मिल जाएंगे तो आप वो वीडियो भी जाकर देख सकते हैं तो आज हम लोग discuss करेंगे Development Chapter में हमारा एक और नया topic जो की है हमारा How to compare different countries or state हम लोगोंने previous वीडियो में National Development के बारे में पढ़ा था और हम लोगोंने वहाँ पर ये पढ़ा था कि individuals के goals जो है development को लेकर वो different होते हैं हर कोई development को एक नजर से नहीं देखता या फिर उसकी सोच development को लेकर एक जैसी नहीं होती हर किसी के लिए उसका मतलब अलग है जब individuals का मतलब अलग है तो इस हम लोग countries को लेकर बात करें national level पर बात करें तो वहाँ पर भी लोगों के goals जो है development notions जो हैं वो बिलकुल different होंगे यह तो बिलकुल सही चीज़ है अगर development के goal different है तो हम लोग कैसे compare करें हमारे मन में यह सवाल उठेगा कि हम countries को कैसे compare करें हम किस basis पर एक कह देते हैं कि कुछ countries तो developed है कुछ under developed है या फिर कुछ developing है क्या हमारे पास कोई तरीका है बिलकुल friends हमारे पास तरीका है बट उस तरीके को जानने में बहुत सारे student है ठीक है अब आप लोग को वहां पर एक sports team आप लोग को बनानी है तो आप किस basis पर महां पर students को जो है differentiate करेंगे आप महां पर उन students को नहीं लेंगे जो पढ़ाई में बहुत अच्छे है क्या वही students ले जाएंगे जो पढ़ाई में बहुत अच्छे है या फिर वो student ले जाएंगे जो running में जिनकी health अच्छी होगी, जो बहुत, जिनकी height अच्छी होगी, हम उन्हीं बच्चों को किस में लेंगे, sports team में लेंगे, इसी तरीके से एक class में बहुत सारे बच्चे होते हैं, जिन में physical appearance सबका अलग-अलग होता है, height सबकी अलग-अलग हो सकती है, सबकी hobbies अलग-अलग हो सक सकते हैं, interest अलग-अलग हो सकते हैं, मतलब एक class में रहने वाले लोगों में इतना differentiation हो सकता है, तो सोचिए एक देश में रहने वाले लोगों में कितना differentiation होगा, तो वहां पर हम students को careful 8 characteristics के basis पर हम लोग differentiate नहीं कर सकते, वहां हम लोग के पास बहुत सारी characteristics हैं, सेम इसी तरीके से फ्रेंड्स हम लोग countries को भी केवल एक तरीके से हम लोग नहीं differentiate कर सकते हम उसे एक basis पर यह नहीं बोल सकते कि यह developed है यह फिर underdeveloped रापन है लेकिन यह देखी है यहां पर छोड ऐसा हमारे पास statement लिखा हुआ है usually we take one or more important characteristics of a person and compare them based on these इस characteristics ठीक है हम लोग एक ही characteristics नहीं लेते हैं हम एक से ज्यादा characteristics लेने के बार उन्हें compare करते हैं उन्हें differentiate करते हैं और उस basis पर फिर हम लोग एक result देते हैं यह चीज हमने समझी एक छोटे से example पर हमें उसे बहुत बड़े लेवल पर नहीं बहुत छोटे से से लेवल पर ले लिया जो कि था हमारा एक classroom ठीक है जहां पर हर स्टुएंट की अपनी अलग-अलग characteristics होती है जिसके basis पर हम उन्हें divide कर देते हैं जैसा कि आपको देख रहा है एक तो है बहुत लंबा बच्चा एक है बहुत छोटा बच्चा ठीक है यह एक characteristic हो सकती है यह थोड़ा मोटा है यह थोड़ा पतला है यह भी characteristic हो सकती है तो मतलब सभी का अपना अपना एक अलग-अलग appearance होता है तो हम different characteristics के basis पर किसी भी country को या फिर छोटे से classroom को हम differentiate कर सकते हैं compare कर सकते हैं अब हमारे जो country है हमारे दिमाग में सवाल उखता है कि हम लोग किस basis पर उसे हम compare करें देखिए यह सवाल हमारे दिमाग में उठ रहा है what are the characteristics to compare different countries class को लेकर तो हमने बात कर ली आप उसे पूछेंगे मैं हमने class को लेकर बात कर ली कि हम लोग इस बेसिस पर compare कर सकते हैं पर country के लिए क्या है बताईए हम लोग countries को कैसे कर सकते हैं तो चलिए इस question का answer हम आपको देते हैं हमारे दिमाग में एक सवाल गूम रहा था कि countries को हम किस basis पर compare कर सकते हैं तो उस सवाल का जवाब है यह छोटा सा statement देखिए देख लेते क्या है यह statement income is considered to be one of the most important attributes यहां पर one of the most बात की गई है मतलब और भी सारे attributes हो सकते हैं और भी सारे source हो सकते हैं countries को compare करने के लिए लेकिन सबसे जो important source है वो है हमारा income चलिए मान लिया income एक source है countries को compare करने का बट भाई income को हम कैसे मान लें कैसे measure कर लेंगे क्या कभी आप लोगों ने चीज़ सोची है या फिर कभी सुना है कि इंडिया ने office का bag उठाया और office चल दी या फिर US ने bag उठाया और office चल दी या यह तो बहुत अजीब चीज है ना ही कभी सुना है ना ही कभी देखा है तो रहते हैं जो people रहते हैं वो लोग जो कमाते हैं उसी वही जो है क्या हो जाती है country की income हो जाती है जिसे हम लोग total income बोलते हैं ठीक है जिसे हम लोग total income कहते हैं उस country में earn करने वाले लोग जितना कमाते हैं उन सब को अगर plus कर दिया जाए तो वो हमारी total income कहलाती है पर total income को हमे डेवलप्ड या फिर अंडर डेवलप्ड हम नहीं रिजर्ट दे सकते हैं उस चीज का ऐसा क्यूं इसकी अपनी कुछ लिमिटेशन्स है इसलिए आपको मैं बहुत छोटे से एक्जामपल से इस चीज को समझा देती हूं देखिए माल दीजिए एक कंट्री है जो है इसका है थोड़ा छोटा वो हो गई भी ठीक है माल दीजिए यहां पर रहते हैं एक कंट्री की जो पॉपिलेशन है वो सिक्स पीपल है थ्री फोर फाइव सिक्स यहां पर छे लोग रहते हैं बी कंट्री में माल दीजिए तीन लोग रहते हैं बी कंट्री में तीन लोग रहते है मेरी ड्राइंग पर मज़ जाएगा बहुत खराब है ठीक है तो यहां 6 लोग रहते हैं और B में 3 लोग रहते हैं यहां की जो A कंट्री की जो टोटल इंकम है वो माल दीजे 30,000 है बहुत छोटे नंबर देंगे छोटी पॉपिलेशन के साथ करेंगे ताकि इसली हमें समझ में आ जाए और जो दूसरी कंट्री है कंट्री B उसके टोटल जो इंकम है वो 21,000 ठीक है अब देखिए टोटल इंकम के बेसिस पर अगर यहां कोई भी देखेगा तो वो यह कह देगा कि कंट्री A जो है वो डेवलप्ड है इंकम पारिजन टू कंट्री B बट दास नॉट दे रियालिटी हमने यहां पर सिर्फ एक अट्रिब्यूट देखा एक सोस देखा कि टूटल इंकम के बेसिस पर कंट्री A जो है वो जादा डेवलप्ड है बड़ अगर हम रियालिटी चेक करें यहां पर तो यह चीज ऐसी नहीं है यहां पर रहने वाला एक इंसान कितना तो बताइए यहां पर एक इंसान 5,000 कमा रहा है और वहां पर एक इंसान 7,000 कमा रहा है तो कौन सी कंट्री में लोगों का लिविंग ऑफ स्टैंडर्ड लोगों के रहने का तरीका वहां पर जो सुविधाय होंगी फैसलिटी होंगी किस कंट्री में जादा अच्छी होंग अट्रिब्यूट डिफ्रेंशियेशन के लिए नहीं मान सकते हैं ठीक है टोटल इंकम का फंडा आप लोग को समझ में आ गया होगा अब हम उस बेसिस के बारे में बात करेंगे जिसके बेसिस पर हम कंट्रीज को वाकई में कंपेर करते हैं और वो है हमारा एवरेज इंकम ठी भी बोलते हैं जैसें हिंदी बोला जाता है प्रती व्यक्ति आये एक इंसान कितना कमाता है एवरेज ली वो यहांपर काउट की आ जाता है एक country में रहने वाला एक इंसान average और सतन कितना कमा लेता है वो हम यहाँ पर count कर लेते हैं और इस basis पर हम एक country को developed, underdeveloped, यह सारी चीज़े हम निकालते हैं यहाँ पर एक चीज़ बहुत ध्यान रखने वाली है कि हमारी कौनसी organization average income को ही compare करने का एक source मानती है सिर्फ average income को, वो है हमारी world bank world bank सिर्फ average income के basis पर ही एक report निकालती है और उस report पर लिखा होता है कि consequence country is developed है consequence country underdeveloped यह consequence country developing है अब किस तरीके से वो चीज़ होती है, वो हम लोग देखते है just a second प्लीज देखिए, यह है इस basis पर, देखिए world bank जो है वो world development report निकालती है ठीक है, और उसके according average income ही एक ऐसा तरीका है जिसके basis पर countries को अच्छे से divide किया जा सकता है उनको compare किया जा सकता है और एक सही result भी दिया जा सकता है लेकिन वो कहते हैं ना कोई भी चीज़ perfect नहीं होती है हम लोग एक characteristic के basis पर कैसे किसी country को हम लोग compare कर सकते हैं ऐसा तो possible नहीं है तो हमने पहले ही यह चीज़ पढ़ ली है कि एक या एक से जादा characteristic के basis पर हमें compare करना चाहिए ठीक है, लेकिन world bank जो है वो सिर्फ एक characteristic यूज़ करती है देखिए, अब यहाँ पर हम लोगों ने सबसे latest data है वो यहाँ पर लिया है according to NCRT NCRT का बिल्कुल latest data है आपके exam में इससे question भी बन सकता है ठीक है, देखिए World Development Report कौन देता है? World Bank देती है यह आप लोगों मैंने अभी यह चीज़ बिल्कुल clear करती है अब क्या basis है कि इससे ज्यादा income होगी तो country developed होगी income इससे कम होगी तो under developed होगी तो यह हमें कैसे पता चलेगा? तो इस चीज़ का एक ratio एक number हमें World Bank ने दिया हुआ है जो हमारे mind में set रहना चाहिए जो हमें याद भी रहना चाहिए तो देखिए यहाँ पर per capita income US dollar हम US dollar में ही इसको हम लोग measure करते हैं जिसकी income 49,300 US dollar per annum से ज्यादा होगी 49,300 US dollar से ज्यादा होगी वो countries जो है high income countries और rich countries कहलाएंगी क्या कहलाएंगी? 49,300 US dollar ठीक है? इससे income जिनकी ज्यादा होगी वो तो कहलाएंगी rich countries और जिनकी income US dollar 2,500 से लेस होगी मतलब 2,500 हो या फिर उससे लेस हो तो वो countries low income countries low income countries या फिर under developed countries वो कहलाएंगी या जिनकी वहाँ पर उतना विकास नहीं हुआ है देखिए 2019 का ये डेटा है इंडिया की जो income है वो है 6,700 US dollar पर एनम अगर हम इंडिया के आसपेक्ट में बात करें तो US dollar अगर 6,700 पर एनम यानि की सालाना जो पर कैपिटा इंकम है इंडिया की वो 6,700 डॉलर है अब यह जिसको भी रुपीज में निकालना हो तो इस टाइम जो भी चल रहा हो यूएस डॉलर आइजिंग 75 एस टाइम तो आप 75 से मल्टिप्लाय करके वो निकाल सकते हैं ठीक है रुपीज में तो इसी लिए इंडिया जो है किस में आती है इंडिया आती है लो मिडल इंकम कंट्री में आप लोगों से इस तरीके के क्वेश्चन जो है आपके एक्जामस में पूछा रा सकता है कि अकॉर्डिंग तु दे वर्ल्ड बैंक रिपोर्ट इंडिया किस पूजिशन पर स्टैंड करती है लो इंकम कंट्री, हाइ इंकम कंट्री, लो मिडल इंकम कंट्री इस तरीके से बहुत सारे आप्शन आपको दे दी जाएंगे और अगर आपको ये चीज नहीं पता होगी कि इंडिया की पर इंकम कितनी है या फिर क्या रेशियो इस टाइम पर चल रहा है तो आप इसका अंसर सही नहीं दे पाएंगे बहुत सारे स्टुडेंट लेटेस्ट फैक्ट पूछते हैं तो आपकी NCRT के कोडिंग लेटेस्ट फैक्ट यहीं है तो आपको सिर्फ यही याद रखना है कि वो इसी बेसिस पर बनेगा तो इंडिया का आप लोग को ध्यान रखना है इंडिया जो है वो लो मिडिल इंकम कंट्री है गाट इट? I hope आप लोग को यहां तक कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी हमने अभी तक यह चीज़ पढ़ ली है कि हम लोग एवरेज इंकम के बेसिस पर कंट्रीज को डिवाइड करते हैं कंपेर करते हैं डिफरेंट कंट्रीज को ठीक है अब हमने यहां पर सिर्फ एवरेज इंकम के बारे में पढ़ा है अपनी limitations हर किसी की होती है इसी तरीके से friends average income की भी कुछ limitations है ये friends disparities को hide कर लेता है ये कमीयों को मतलब जो अमीर और गरीब इंसान के बीच का gap होता है rich और poor के बीच का gap होता है वो इसको छुपा देता है कैसे छुपा देता है चलिए देखते है averages are useful for comparison but they also hide disparities मतलब अगर country में यह हो रहा है कि अमीर अमीर होता जा रहा है और गरीब गरीब होता जा रहा है तो average income उस disparity को छुपा देगी उस disparity को hide कर देगी ground reality किसी को पता नहीं चलेगी ठीक है लेकिन average income के basis पर जो country को compare किया जाएगा तो वहाँ एक बहुत अच्छा ratio आपको मिल जाएगा वहाँ एक बहुत अच्छी position आपको मिल जाएगी लेकिन ground reality हम आपको दिखाते हैं देखिए यहाँ पर भी हमने दो countries के basis पर compare किया है country A and country B ठीक है देखिए यहाँ पर आप लोगको पांच लोगों की average income दी हुई है यहाँ पर पांच citizen है country A के और आपको उनकी average income दी हुई है ठीक है monthly income क्या दी हुई है monthly income दी हुई है average हम लोग अभी आपर निकालेंगे उनका देखिए आप लोग को average income का formula पता है मैं यहाँ पर AI लिखूंगे average income के लिए artificial intelligence नहीं है average income है तो यहाँ पर होगा total income of the country and total population ठीक है यह यह इसका formula होता है अब यहाँ पर जो 5 लोगों की income दी हुई है पहली country के अगर हम बात करें इसको अगर हम plus करते हैं तो इसे plus करने के बाद जो आएगा वो आएगा हमारा 50,000 आप जो है वो plus करके देख सकते हैं 50,000 और total citizens कितने हैं 1,2,3,4,5 population कितनी है 5 तो यहाँ याने की यहाँ पर एक इंसान महिने का 10,000 रुपे कमा लेता है कितना कमा लेता है 10,000 रुपे कमा लेता है वो country A country A यह है 10,000 रुपे चलिए मान लिया बहुत अच्छी बात है क्योंकि यहाँ पर जाधा disparity नहीं है 9,500, 10,500, 9,800, 10,000 और 10,200 इस तरीके से जो है एक हमारे पास एक सही रेशियो है बहुत जाधा difference नहीं है एक average न सभी लोग सही कमा रहे हैं लेकिन एक दूसरी ground reality भी हमारे पास है उसको भी चेक कर लेते हैं यह है country B के हाल मतलब country B हर जगे खराब हो रही है मैंने भी country B कोई खराब लिया था यह कोई बात नहीं country B के क्या हाल है यहाँ पर देखिए friends 5 वो है 5 citizens है और उनकी income आपको दी हुई है ठीक है अगर इनको भी हम लोग plus करेंगे तो वो आएगा 50,000 and हमारे पास population same है 5 और यहाँ भी एक इनसान जो है वो कितना कमा रहा है दस हजार ही कमा रहा है अब जर्ण मुझे बता दीजी यहाँ पर आपको कहां पर दस हजार दिख रहा है एक इनसान तो महीने का 48,000 रुपे 48,000 रुपीज कमा रहा है और बाकी के citizens सिर्फ 500 500 500 कमा रहा है तो यहाँ पर अगर कोई देखेगा मेंली रिपोर्ट्स को देखेगा तो उसको अकॉर्ड वहां की जो condition है वहां की जो facilities है वह बहुत अच्छी है लेकिन इसने जो है वो सारी disparities को हाइट कर दिया वहां पर रिच और पूर के बीच का difference था उसको बिलकुल हाइट कर दिया जिसकी वज़े से कई बार जो development की जरूत होती है जिन चीजों के जरूत होती है इन रियालिटी यही होती है यह नहीं होती है यह तो कोई बहुत ही मतलब आप यह समझ लीजिए कि आदर्श्रवादी कुछ ऐसा हो कोई देश हो तो वहां की हो सकती है अदर्वाइस most of the ground reality यही होती है जहां पर एक इंसान इतना ज्यादा कमा रहा है और एक इंसान की हालत जो कर रहे हैं हैं कारि अ कैसी भी बیटे हैं लेकिन सब मिलकर यूज़ कर रहे हैं वहाँ तो सही है मज़िए ना पड़ रहा है यहाई छीज ठीक नहीं है यह हमें एक सच्चाई पढ़नी थी तो वो सच्चाई हम लोगों नहीं हाँ पर पढ़ ली है जो हमें हमारी chapter में number one chapter हमारा जो है economics का उसने हमें बता दी है I hope आप लोगों को यह चीज बिल्कुल clear हो गई हो average income की सारी disparities आपको पता चल गई हूँ आपको पता चल गया होगी वो किस तरीकी से disparities को हाइड करती है इसकी क्या limitations है average income हम निकालते कैसे हैं यह भी आपने देख लिया कई बार आपको question दे सकते है average income निकालने का तो आप easily निकाल सकते हैं या फिर आपसे formula भी बूच सकते हैं ठीक है ना आपको statement दे दिया कि total income upon total population किसका formula है तो आपको वो चीज़ पता होनी चाहिए तो I hope यह सारी चीज़े आप लोग को बिल्कुल clear हो प्रेंट्स आप जो है मुझे इस तरीकी के lectures के लिए unacademy पर भी follow कर सकते हैं unacademy पर हम लोग इस तरीकी के बहुत सारे questions discuss करते हैं mcq based question, case study question assertion reasoning के question वो हम discuss करते हैं और इस मन्त मैं unacademy पर बिल्कुल free हूँ मेरी सारी classes जो है वो special classes हैं बिल्कुल free तो आप मुझे unacademy पर जोइन कर सकते हैं एक announcement और है और वो है हमारा friends ये winners week friends ये है winner week children's day था इस संडे को और हम लोग ये बना रहे है unacademy बना रहा है winner week आप लोग friends ask a doubt मतलब सवाल पूछने का भी कुछ आप लोगों मिले तो कितना मजा जाए आप लोगोंने question पूछ और आपको उसका कोई gift मिल जाए तो इससे बड़े बात तो कुछ हो ही नहीं सकती unacademy वही कर रहा है आप लोगों सिर्फ doubt पूछने हैं और उन doubt से friends आप 15 days का free unacademy plus subscription ले सकते हैं बहुत सारे बच्चों ने इस चीज़ का फाइदा उठाया है तो जो students अभी रह गए है वो जल्दी से description में जो link दिये हुए है उन links पर जाएए अपने doubts पूछिए और 15 days का plus subscription अन अकड़मी से बिल्कुल free लेजिए friends बिल्कुल मत भूलिएगा आपको link सारे description में बिल जाएंगे आपको सिर्फ और सिर्फ एक app डाउनलोड करना है जिसका link भी आपको description में मिल जाएगा वहाँ जाके अपने doubts पूछने है लेकिन offer सिर्फ limited time तक है जो कि है 15 से 21st of November तो don't forget जल्दी जाएए और जल्दी से अपने doubts पूछिए और अपना subscription 15 days का free ले लिजिए so friends मिलते हैं next video में एक नई topic के साथ और कुछ नए interesting facts के साथ तब तक अपने exam की अच्छी practice करते रहिए stay safe, stay healthy, bye bye